हेलो फ्रेंड्स, Competition Tak यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। और आज की इस वीडियो में एक बड़ी न्यूज़ है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ नियमों में बदलाव किया है और उसमें अब कुछ कस्टमर सिम नहीं ले पाएंगे और सिम लेने की प्रक्रिया में भी बड़ा बदलाव किया गया है। पूरी डिटेल्ड न्यूज़ आपको दिखा रहा हूं, आप देख सकते हैं आपके सामने है। telecom डिपार्टमेंट ने नया ऑर्डर जारी करते हुए कहा है कि सरकार का ये कदम ग्राहकों के हित में उठाया गया है, इससे करोड़ों ग्राहकों को सीधा फायदा मिलेगा। संशोधित नियम में क्या-क्या फायदे मिलेंगे आपको बता देता हूँ। डिटेल्स तो चेंज की गई है। मोबाइल कस्टमर्स के लिए ज़रूरी खबर यह है कि सरकार ने SIM CARD को लेकर नए नियम बनाए हैं। अब 18 साल से कम उम्र के बच्चे ना तो सिम ले सकेंगे, इसके अलावा जो लोग मानसिक रूप से बीमार हैं वो भी अब SIM CARD नहीं ले सकेंगे। अगर मानसिक रूप से बीमार लोगों को सिम बेची जाती है तो इसके लिए टेलीकॉम कंपनी ही सीधी जिम्मेदार मानी जाएगी। इसके अलावा नए नियम के अनुसार अब कंपनी 18 साल से कम कस्टमर्स को नया सिम नहीं बेच पाएगी, जो मैं बता चुका हूं। और 18 साल के ऊपर के कस्टमर अपने नए सिम के लिए आधार या डिजी लॉकर में स्टोर्ड किसी भी डॉक्यूमेंट से खुद को वेरीफाई कर पाएंगे। जो डिजी लॉकर में कोई भी डॉक्यूमेंट है उससे भी आधार ले सकते हैं, उससे भी सॉरी सिम ले सकते हैं। डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम ने इसके लिए एक आदेश जारी किया है। यह कदम 15 सितंबर को कैबिनेट द्वारा अप्रूव्ड टेलीकॉम रिफॉर्म्स का हिस्सा है। इसके अलावा ई के वाई सी एक रुपये में होगी। जारी किए गए नए आदेश के नियमों के अनुसार यूजर्स को नए मोबाइल कनेक्शन के लिए U I D, U I D A I की Aadhaar based E K Y C service के माध्यम से सर्टिफिकेशन के लिए बस एक रुपये का भुगतान करना होगा। सिर्फ एक रुपये में ई के वाई सी हो जाएगी। तो सिम तो जिनको मानसिक रूप से बीमार नहीं मिलेगी, 18 साल से कम उम्र के नहीं मिलेगी। तो ये बड़ा चेंज किया गया है। इसके अलावा सरकार ने प्रीपेड को पोस्टपेड में बदलने के लिए एक नया one time password based process का आदेश जारी किया है। सरकार ने नए मोबाइल कनेक्शन जारी करने के लिए आधार आधारित ई के वाई सी प्रक्रिया को फिर से शुरू करने के लिए जुलाई 2019 में भारतीय टेलीग्राफ अधिनियम 1885 में पहले से ही संशोधन कर दिया था। तो ये बड़ी न्यूज़ आज की है। फर्दर कोई नया अपडेट आएगा हम आपको नोटिफाई करते रहेंगे। आप हमारे चैनल Competition Tak को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि अपडेट्स आप मिस ना करें।